करेंगे हमारे जून 2024 में जो एंटिनेट का वेपर हुन है उसके लिए ओनलेन बैच हमने स्टाट किये और उसी ओनलेन बैच के अंदर हम लोग जो है वो आज हम करेंगे हमारा अउनलेन मैच का लेक्टर नमबर सेकिंड लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने वो स्टाट किया था हमारे कोमर्स में जो यूनिट नमबर फ्रस्ट है ये इस इंटरनेशनल बिजनस तो उस यूनिट को हमने वो स्टाट किया था ये हमारे आईगी का बुग था और हमने थोड़ा basic जो हो पढ़ा था international business का मतलब जो हो क्या होता है उसके बारे में थोड़ा बहुत हमने जो है वो जानने का परियास किया था अब आज हम उसका आगे का topic जो हो करेंगे तो पहले एक बार यह दिखते हैं कि last video में हमने चीज कवर की तो उसमें क्या पढ़ा था लास्ट वीडियो के अंदर basically last video में हम लोगों ने जो हो पढ़ा कि जो इंट्रेशनल बिजनस है वो दो वर्ट से मिलके जो हो बना था एक था एक होता आपका trade और एक होता ओक्जिलरी टू ट्रेड ट्रेड पर फिर हमने पढ़ा था इंट्रेशनल का मतलब तो मैंने आपको बताया था तो section 2 के close number 27 में section 2 का close number 27 किसका ये custom act का तो अपने Indian custom act 1962 के section number 2 के close number 27 के अंदर इंडिया को define किया गया और ये बोला कि इंडिया का मतलब है इंडिया include TWI फिर आपको मैंने आप ये clear किया था किसी भी act के अंदर हर act का section number 1 जो हो बात करते किसका title के बारे में उसके scope के बारे में और section number 2 के अंदर बेसिकली जो है वो लिखा जाता है definition part ठेक है अब definition जनली section के अंदर आपको जो भी आपके act होते हैं उनके अंदर जो definition ते वो दो त इत्या के अंदर हमने पड़ लिया था फिर हमने पड़ा की इंडिया का मतलब जो होगा है TWI है TWI का मतलब है Territorial Water of India मदला समंदर का वो पान है जिसके उपर किसका अधिकार है इंडिया का अधिकार है उसको बोलत है TWI फिर हमने पड़ा था ये कितना होता है 12 Nautical Mile में 1 1.85 km का एरिया होता है और 12 Nautical Mile का मंदब कितना हो गया बाइस किलोमेटर तक का एरिया वह बाइस किलोमेटर कहा था बेस लाइन से यह उसको बहुत है क्या कोस्टल लाइन से ठीक है लेकिन इंडिया के अंदर जो है एक एक हमने पास कि जिसका रहा है Maritime Zone Act 1976 और यह एक जो है वो पावर देता है किसको सेंटर गोर्मेंट को कि सेंटर गोर्मेंट अगर चाहे तो वो अपने लोग को EEZ बोले तो Exclusive Economic Zone ऐसे जोन जो exclusively जिसके उपार राइट सिरफ किसका है जिस पे वो ऐसे जोन ऐसा एरिया जहां पे Economic Activity करने का exclusive rate हमारा है उस एरिया को बोलते है EEZ तो जो आपका Maritime Zone Act है वो हमारे सेंटर गोर्मेंट को पावर देता है और यह बोलता है कि सेंटर गोर्मेंट अगर चाहे तो वो अपन एक इस एरिया के अंदर भी जो है वो क्या कर सकती है अपलाई कर सकती है यह कितना होता ह 200 nautical mile इसका माले यह 370 km का जो है वो क्या है एरिया होता है यह हमने पढ़ लिया तो इंडिया के अंदर जाओ क्या इंडिया में टी डिवलो ए तो आएगा और साफ में EEZ भी आएगा तो यहां के आपको मैंने यह बता है था कि अगर exclusive economic zone के अंदर अगर कोई भी आपने natural case निगालिया का काम किया और इसको अगर लेकर आ यहां पर लेकर आ रहे हो तो इसको import नहीं माल यह ठीक है इसके बाद फिर हमने पढ़ था International business क्या हो तो आपको मैंने बताए International business कोई भी business activity अगर मालो कोई भी company कोई भी country कोई भी country या कोई भी company अगर business activities को perform कर दे है करें और वोटर जाकर करके तो उसको को बोलते हम लोग क्या international business फिर दो छोटी लिटी टम्स को लेकिते है एक उता म्हार ईंपोर्ट और एक उता मा बहार से बने ह agreements का इंडिया के अदर लेeles आधे लिए उसको बोलता है इंपर्ट्रो अंदिया में को समारो क्या संवारा के ना बेश न ऐसको बहुत ऑतब चन्नी आख सब्सक्राइब को इंडिया कोंता है अधिकों क Works food setting ङोंता वैंडिया टीक्या ठीक वोगंता है उप सब्सक्राइब करेंगे और इसको आगे एज़नी से्जाबिज़ करतेंगे पिर इस्कोः फिर हमने पढ़ा था, international business में इंपोर्ट एन्पोर्ट एट्सपोर्ट ने आगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो उनली पार्ट एक इसके international business का, जबकि international business के scope में उसके area में भोग सारे concept जो हो निकल गे आते हैं, तो इंटनेशनल बिजनस का स्कोप बहुत ही वाइटर है, इसके अंदर बेसिकर इंपोर्टिंग, एक्सपोर्टिंग ओधा गुडशन सर्विसीज, रैसेंसिंग हो गया, फ्रेंचाइज ही हो गया, यह सब कुंसेप्ट जो है, वो इंक्रूड है किसके अंदर आपके इंटन अच्छाइज का कोंसेप्ट और है, एसा है, थोड़सा अनलिकल, थोड़सा टेक्निकल, जिससे आपका माइन ये जब खुल जाएगा, आपको पता चलेगा, देखो, जब आप अपने स्लेबश को देखोगे, तो अपने स्लेबश के अंदर जो है, वो क्या-क है, थियोरी economic integration है, हमारे slivers के अंदर balance of payment है, हमारे slivers के अंदर foreign trade policy है, लेकिन एक बात बताओ आपको, ये जितने भी concept है इन concept का जो base है वो आज वाले वीडियो के अंदर आपको वो समझ में आने वाले है, ये foreign trade policy government में क्यों बनाई, उसका logic आपको आज समझ मेंगा, देखो, government हर साल जो है budget लेके आती है, जिसको हम बोलता है budgetary policy, उसका fiscal policy भी बोला जाता है क्यों लेके आती है, अपने देश में हम हमारे देश के अंदर आने वाले वित वर्ष में, आने वाले financial year में हम क्या करने वाले है, उसके लिए government advance के अंदर बताती है, ठेके, उसको बोलता है budget, तो future के अंदर, अगले एक साल के अंदर, government जो है, वो कितना खर्चा करने वाले है, कितना revenue जो है generate करने वाले है, और कितना expenditure जो है, वो करने वाले है, इस सब का विवरा गौर्णमेट्ट एडवांस के अंदर देखे उसको बोलते हैं बजेट तो बजेट जो है वह वह बेसीद देखे बजेट हमारी फिसकल पॉलिशी होती है क्या होती है फिसकल पॉलिशी ठीक है नो उसी तरीके से आरवी जो डिजर्व बैंक ओफ इंडिया के अंदर एक कमिटी बनी है जिसकर आमें MPC मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी ठीक है MPC बोलते है उसको तो वो हर साल जो हर दो-दो महीने में जो है वो क्या करती है बाइमंतली पॉलिसी जो है वो इसको मॉनिटरी पॉलिसी बोलते है तो अपने rules and regulations किसे related? monetary policy का मے wealth and regulations तो when we divide वесь नरे ब्रेसिकली उसी तरीके से foreign trade policy के नरे जो है वो क्या है रूस नरे closes नरे प्रेट Around ज замет वो आज आपको थोड़े से जो प्लियर होगे government क्यों बारी-बारी जो है import अपने अथसर सुना कोगा government भार से goods को लाने में government इंपोर्ट को रोकने का काम करती है और government export को बढ़ावा देने का काम करती है मोडिय जी ने कितनी साथे schemes वो चलाया हidosAY है जिसके तुरू मोदे जी जो है, वो अपने देश के युवाओं को प्रेरीद कर रहे हैं कि भाई, तुम सामान बनाओ, मेक इन इंडिया करो, और उसके बाद उस सामान को बाहर एक्सपोर्ट करो, तो हमको बहुत सारी जो हो क्या करेंगे, तुमको फिनेशल हेल्प भी कि है या नहीं है, ऐसा क्यों हो रहे हैं, उसके पीछे के लोजिक आज के वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं, तो आज के वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है, जिसने पहला लेक्शर नहीं देखा, तो आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि एक पर आप फॉस अच्छे जरूर देखिएगा, वहां से आपको काफी सारे चीज़े जाओंगे, ओके, जीसन, चलो, अब हम स्कार्ट करते हमारे लेक्शर नम्र 2 को, लेक्शर नम्र 2 के अगर में बात करता हूं, तो देखिए, पहले एक बेसिक सी बात लेके चलते हैं, देखो, इंटरेश बंसेगा, फ्रेंचाईजी बे आएगा, ऐ समझेदी किछी सब कीजह हैं, जोंच वेंचर, घ्रीन इंवस्मेंट, ब्राउन इंवस्मेंट, मर्जल एक्व्जिशन, यह सब किसका पार यह यह सब इंटरेश्य डैस गर नदर राएंगा, लेकिन जपीर जानली हम लोग जो news होते हैं अगर जो सेल पंगर इंट्रेंशन लेवल पर यही तो इन का वर्ट जो नाम है मुझेट हो परचेज में सब्लिक्ट करें य। Inport,akah OS One ध्याम से थोड़े का चीज़े अब इसb आपको link करूगा है ठीकिना आप एक बाव concept समझो आ देखो जी इंटरेश्यन विजनस के अदर बेसिकली हम लोग लेके चलते हैं important and export को जनले हम लोग किसको लेके चलते हैं एक हम import लेके चलते हैं एक सब्सक्राइब करों तो इसके उपर लुखते तो इसके उपर आपके टेक्स करना पढ़े है सिसको जिसको बुलतो है गोड एंड सर्विसिस टेक्स ऑकि या बरॉल पर होगा तो अगर हम तो क्रिक्स करेंब Lacan तो domestic business किस के दाइरे में आता है? GST के दाइरे में आता है. लेकिन जब आप जाओं international trade करना शुरू करोगे, जब आप international trade करोगे, बोले तो sale, international trade के अंदर sale को जाओं किस नाम से पुकारेंगे? Export से, और purchase को किस नाम से पुकारेंगे? इंपोर्ट से, तो जब कभी भी आप export इंपोर्ट करना शुरू करोगे तो आप किस के दाइरे में आ जाओंगे? तो आप GST के दाइरे में नहीं आओगे, अब आप custom के दाइरे में आ जाओंगे? किस के दाइरे में आ जाओंगे? Custom के, जानता सुनना? इंट्रेक्शन बीजनस के अंडर जानफारां ने उप्स जान्य चैक्ट्व को लेके जलते हैं और इंपोर्ट्न और एक्स्पोार्ड की यह दोनों किसके लाइवा ना किसके बाते हैं घंता सुनना यह दोनों कस्तुम अर्टक के सस्ट्ब नी हो जाएंगे उनके ऊपर लेकिन जब आप international visions करना शुरू करते हो, बोले तो जब आप import export करना शुरू करते हो, तो जब भी आप ये काम करना शुरू करोगे, तो ये import export जब आप करोगे, तो आप आप किसके दायरे में आ जाओगे, आप कस्टम act के दायरे में आ जाओगे, तो आपके उपर custom act के provision जो ह उसकी क्या करते हैं और फिर आप से टेक्स करते हैं जिसको बोलता है custom duty अर्शवरमे बने सुना होगा कि भी custom duty पेज करना पड़ेगी अगर आप बहुत से कोई समान को इंपोर्ट कर रहे हो अगर आप भार से कोई भी समान मंगवा रहे हो तो आपको उसके उपर एक text जो हैं इंडिया के अंदर पे करना पड़ेगा जिसको बोलते है custom duty क्या बोलेंगे custom duty ठेके अगर आप इंडिया के अंदर ही कोई समान को बेशते हो तो आपको GST goods and service text पर करना पड़ता है ठेके ना उसी तरीके से अगर आप भार से कोई समान को जो है क्या करोगे import करोगे तो आप त custom duty अपना जो custom department है उसका जो में revenue का source रहना वो कह है custom duty है और custom duty में generally हम लोग इंपोर्ट duty को consider करके चलते हैं ठेके तो इसका मलब यह हो गया है जो हमारा भार से अगर हमारे कोई भी लोग इंडिया के अंजर आ रहे हैं और अगर वो भार से कोई समान को जो है वो ले के आते टेक्स का payment हम को करना पड़ेगा जिस टेक्स को बोलते हैं हम लोग क्या custom duty जब आप custom duty पे कर दोगे तो आप अपने समान को custom से clear करवा सकते हो समझे मैं yes sir तो इसका मलब जो हो क्या हो गया कि हम जब भी import export करेंगे तो हम किसके दाएरे में चले जाएंगे हम जो है वो किसके department का जो main revenue source है custom department की जो कमाई है ना वो कहां से हो रही है custom duty से income tax department की main कमाई कहां से हो रही है income tax से GST जो department है उसकी main कमाई कहां से हो रही है GST से हो रही है उसी तरीके से जो है वो जो हमारा custom department है उसकी जो main कमाई हो रही है वो कहां से हो रही है वो हो रही है custom duty से जिसको बोलते वो कि इंपोर्ट डियूटी क्यां बोलेंगे इंपोर्टोटि ऑटी जी सर अब समझरना थोड़ा इंपोर्ट जीप्यर ने खीए इंपोर्ट ड्यूटि जो मंगवा रहा है लेकिन वो उसकी recovery जो हो किस से करेगा एंड customer से करेगा तो इसलिए यह जो हो क्या आए इंडिरेक नीचर का टैक्स ठीक है इसा क्यों हो रहे हैं जब हम भार से कोई सामान खरी डिक हैं तो पहले तो आप भार की कोई टैक्सपे कर दिया होगा तो हमारी देश की रिखो क्या करो टेक्स पे करो ऐसा क्यूं हो रहे ऐसा क्यूं है उसका रीजन समझने का प्रयास करते है आए वाइ गॉर्मेंट इंपोस कस्टम ड्यूटी क्यों लगाती है आए समझे इसके पीछे दो में जो है वह उब्जेक्टिव है सबसे पहले तो रिवेजियु अचाहती है त तो देखो जी आपको यहाँ पर tax प्रे करना पड़ेगा, तो tax लगाने का, जो main motive गुवर्मेंट का एक तो क्या होगा, revenue earn करना, बोले तो कमाई करना, tax के रूप में कमाई करना, बोले तो earning करना, तो government जो है, tax क्यों लगा रही है, तो एक तो government कमाई करना चाहती है, क्योंकि देखो हमारी भारत सरकार जो है, उसका main revenue का source क्या है, government इतने बड़े पुल बना रही है, dam बना रही है, highways बना रही है, भाई पैसा कहां से आएगा, तो पैसा government यही तो करेंगी, government बिचारी tax से पैसा प्लैट करती है, यह क्या होता है, इसको एक example के तुरू आपको समझाता हो, अब कहानी क्लियर हो जाएगी, अभी के लिए जो आपको मैंने पढ़ाया, उसको समझो एक बार, मैंने आपको बताया कि इंटरेशनल विजिन के अगर बात करता है, तो इसके अंतर हम लोग import export लेगी तो यह जब कभी भी import export आयेगा, तो इसका मिला हम जो आप किसके डायरे में चला जाएगे, custom act के डायरे में चला जाएगे, अब custom की डायरे में जो आप जाओगे, तो custom department जो है, वो आपके ओपर क्या लगाएगा, तो custom department आपके ओपर जो हो क्या लगाएगा, custom duty लगाएगा, ठीक है जी, अब custom duty क्यों लगाते हैं, reason क्या है, क्यों government जो हो custom duty लगाने का काम करती है, तो एक motive जो है, वो तो क्या था, revenue, government जो है, वो tax के तोर पर पैसा कमाना चाहती है, और दूसरा है protection motive, अब यह production motive क्या है, इसको समझने का प्रियास करेंगे, लेकिन इससे पहले, आप मुझे एक बात बताओ, जहां से समझना बहुत important बात है, एक बच्चा है, ठीक है, दो बच्चे है, ठीक है, आप मान देजिए एक एक एकमबल में लेता हूँ, आप जेरफ होने के बाद में आपने PhD किया, पीएशडी होने के बाद में फिर आपकी जिस भी यूनिवर्सिटी से पीएशडी किया, मालोग वहां पर जोब निकली, आपने वहां पर अपलाई किया, और आप सिलेक्ट होगी, अरे वा, आप बनगे जी assistant professor, जब आप assistant professor बने, तो assistant professor बनने के बाद में आप आप पढ़ाने के लिए जा रहे हो, आप जब आप पढ़ाने के लिए गए, तो आपको बिकॉम second year की class रहो मिले, और बिकॉम second year के अंदर दो बच्चे थे, एक का नाम था राम और एक का नाम था शाम, ठीक है, अब आप जो है, अगर आप से मैं कुछ हो कि बताओ, राम और शाम में जो है, वो कौन आपको ज़ाता intelligent लगा, तो आप कैसे बताओ, आप मुझे ये बताओ, अगर आपने किसी भी एक बच्चे की या दो बच्चों की अगर आपने performance को अगर evaluate करना है, तो आप कैसे करते हो, मुझे ये बताओ, सर अगर किसी भी बच्चे की performance को evaluate करना है, तो आप उसको जनली जज़ करते हो किस से, कि उसने कितने marks secure किये, ये सर लो, ये सर, बातो सर से, ये बिलकुल, अगर किसी, अगर मालो 100 बच्चे क्लास के अंदर, अगर आपको ये देखने हैं कि कौन से बच्चा, फर्स्ट आया, कौन से बच्चे की performance सरसे धाकड है, तो आपको पता कैसे लगाओगे, सर वो पता चलेगी, हम उनके जनली marks देखेंगे, उनके marks से हम लोग जो वो अंदाजे लगाएंगे, कि किस बच्चे की performance कैसी है, ये सर लोग, ये सर, बात तो सर सही है, अगर बच्चे की किसी भी बच्चे की अगर performance को अगर आपने evaluate करना है, तो उसका अंदाजा हम लगाते है किस से, कि बच्चे ने कितने marks क्या किये, secure कि है, वहाँ से अपने को पता चलता है, पर्फोर्मेंस को evaluate करने का जो base होता है, जिस base पे आप बच्चे की performance को evaluate करते हो, वो क्या है, वो जोनली के marks होते हैं, वो क्या होते हैं, उसी तरीके से, इन सेम वे, एक country की, अगर किसी देश की international economic performance को, अगर आपने जो हो क्या करना है, measure करना है, अगर एक देश की international economic performance को, अगर आपने जो हो क्या करना है, measure करना है, तो उसके measure करने का जो base है, वो क्या है, वो क्या है, वो उस country के पास available foreign currency reserve है, वो उस country के पास available foreign currency reserve, समझे लिए, तो अगर किसी भी देश की international economic performance है, सबस्क्राइब देखनी है ना तो आप उसका अंतरचा कैसे अच्छा एक बाद रुटाओ यह भी छोड़ आपको यह प्यापता समंझ में ना एंए एक बाद दोस्त हैं ठेके अगर आपको यह देखना है कि यह अलग आपके दो कि कौन ज्यादा अमीर है तो पता किसी दिलेंगा को आपके दो फ्रेंड है मालो ऑफ कौना दोस ज्यदा अमीर है उसका पता आप कैसे लगा होगे मुनिकल की बात कर रहे हुगा है earlier सबसे पहलिदेखें Neboys कि मौझ य Сам घर कई रहे है जितना बड़ा घर को सके ब्लभार aur तो दस अदार का कौन ज़्यादा अमीर है पहले वाला एक बंदा है जो मर्सडीज रखता है जो ओडी रखता है जो बीमड़ी रखता है और एक बंदा जो विचारा उल्टों में घूम रहे हैं कौन ज़्यादा अमीर लग रहे हैं सब पहले वाला बंदा एक बंदा है जो ए अगर इसी देश की एकनोमिक कंडीशन अगर आपने जाननी है तो उसका पता लगा जाता है कि उस देश के पास में foreign currency के कितने reserve आपके पास में कितने reserve पेडे हैं फोर प्रण फोरंग करनसी के अंदर बैसिक ली अदर दें इंडियन करंसी जैसे मैं इंडिया के पार्ट बात करता हूँ तो इंडिया के लिए फोरण करंसी क्या है इंडियन करंसी इंडियन रूपीज आई एन आर इंडियन रूपीज के अलावा जो भी करंसी होती है चाहे वो यूएस के डोलर है चाहे वो जपान का येन है चाहे वो यूरोप की आपका यूरो है ठेक है तो यह सब करंसी जो होते हैं यह हमारे लिए क्या है फोरं करंसी ठेक है तो अगर किसी भी देश की international economic condition अगर आपने measure करनी होती है तो वो पता चलता है उस देश के पास कितने कितने foreign currency की reserve पड़े है आप देखो मैंने क्या लिखा जैसे एक बच्चे की performance को अगर measure करने तो आप कैसे पता करोगे उसके mark से उसी तरीके से एक country की international economic performance को measure करने का जो base है वो क्या है वो उस country के पास available foreign currency reserve उस country के पास में कितने foreign currency currency के reserve अभी लेवर है वहां से आप लोग अंदाजा लगाते हो ओके जी आप question foreign currency क्या होती है तो other than home currency इंडिया के पार्ट में बास करता हूं तो इंडिया की जो home currency वो क्या है अगर आपने यह देख रहे है ना तो आप यह चेक करो उसके पास में foreign currency के कितने reserve अवेलेबल जिस country के पास में foreign currency के जाता reserve अवेलेबल है तो इसका मलब वो country जो है उसकी economic condition बहुती के बैटर है यह बाद ध्यान रखना तो international level पे अगर economic condition देखनी होती है तो पता कैसे चले जो है वो लगा हुए लेकिन अगर आपने किसी देश के international economy condition को अगर आपने चेक करना होता है तो आप वहां पे जो है वो उस economy को चेक करते हो बहुत यह economy कितने करोड की है कितने अरब की है और साथ में यह देखते हो कि उस economy के पास में उस देश के पास में foreign currency कितने reserve जो है available है इसलिए हर government जो है वो कोशिश करती है कि उसके पास reserve भड़े है या एक बाद बताओ हर कोई अमीर बना चाहते है यह नहीं चाहते है चाहते है अच्छा यह बताओ आप exam के अंदर ज्यादा माक्स रेना चाहते है और कम माक्स रेना चाहते है और ज्यादा माकस रेने के करो ये साधे और ऐगो है तौन हैं लिए र OT शाखलोगे सबसक्रेशनल संप्च आप के लिए खौन्बिशन पूराक करोई और चाहते हैं तो उसके लिए आप को काम भी करना पड़ेगा जो है उस यूटिर के पास अवेलेबल टो पूरान करश्य क्या होती है जो आपके पाफ में भूट्स के साथ में हम विदेश को इस विदेश कांट्री उठते साथ में जो भी हम व्यापार करते हैं हम लोग इंडिया जब rest of the world के साथ में rest of the world में सारी country आगी है तो इंडिया जब rest of the world के साथ में कोई भी व्यापार करता है तो उसका ब्योरा हमारी government लिखती है समझे नहीं बर एक बाद आगर आप कोई भी बिजनस करोगे तो क्या आप अपने बिजनस का सारा transactions यो भी आपने करिया है क्या उसका हिसाब लिखते हो यह सर लिखते हैं तो उसके लिए balance sheet बनाते हो हाँ जब बनाते है P&L account बनाते हो हाँ जब बनाते है उसी तरीके से हमारी country भी जान सुनना हमारी country भी अपनी country ने विदेशों के साथ जो भी lending किया पूरे साल के अंदर उसका भी एक जो है वो record maintaining किया जता है उस record को बोलते है balance of payment क्या बोलते है balance of payment तो balance of payment का बलब जो है वो क्या होता है balance of payment basically एक जो है वो एक accounting system है जिसके अंदर हम लोग जो क्या करते है जो भी financial nature की transaction ही है अमारे देश का बाखी देशों के साथ में जो भी financial nature की transaction ही है उन सब की recording जो की जाते है किसके अंदर एक book में जिसको बोलते हम लोग है balance of payment और आपको मैं बता दू जो balance of payment है वो किसमें बनता है US dollar में बनता है अपने देश का जो balance of payment है वो पता है कुम बनता है RBI ठीक है ना और RBI जो B.O.B. बनता है वो किसमें बनता है dollars के अंदर बनता है जो वो है आपका denomination जो है वहाँ पे rupees में नहीं बनता है वो किसमें बनता है dollar में बनता है यह बाद थोड़ा ध्यान लगना ठीक है बागी जब balance of payment कर रहाँगा तो वहाँ पे हम cover करेंगे इसको लेकिन एक पर के ध्यान लगना उस तहन पर आपको मैं connect कर रहाँगा ठीक है तो ऐसा नहीं बता रहाँ थोड़ा ध्यान लखेगा ठीक है अब question यह है अच्छा आपको यह तो अच्छा यह बताओ अब क्या आप अपने performance को बढ़िया करना चाहते है यह सो नो हाँ जी सर करना चाहते है उसी तरीके से क्या हर देश भी चाहेगा कि मेरी condition जो अच्छी हो मेरी लोगों के बीच मेरी अब बार से क्टरं करना चाहते है अगर मैं इंडिया में समान को बना को बनाओंगा उसको बनाके अगर भार बेचूंगा तो क्या मुझे बाहर से foreign currency होगी या नहीं होगी, होगी, अब मैंने यहाद दिखा now the question is, how to increase किस तरीके से हम foreign currency reserve को increase कर सकता है, question यह आ गया अब इसमें सबसे पहरा option तो यह है increase the export export के कल वाली वीडियो में बताया था क्या, इंडिया उसे कोई भी सामान जो है, वो क्या होगे, receive होगे और क्या US dollar जो है, वो part है foreign currency reserve का, yes sir, no yes sir, US dollar जो foreign currency reserve का part है, हाँ जी sir, part है तो अगर आप export करोगे तो क्या आपको US dollar मिलेंगे, मिलेंगे तो क्या उसे foreign currency reserve बढ़ेगा बढ़ेगा, तो क्या आपकी international economic condition सुधरेगी, हाँ जी sir, सुधरेगी तो क्या आप export करना चाहोगे नहीं करना चाहोगे, sir, कैसी वाद करें हम तुम मजा ही आजाएगा export करना चाहेंगे, इसलिए हमारी government जो है हमारे यहाँ के व्यापारियों को बोलती है बारी बारी, कि भाया सामान बनाओ और बना बना के भार बेचो क्योंकि government का अगर मालो यहाँ से, मालो मैं एक व्यापारी हूँ और मैं इंडिया में को सामान बना रहा हूँ और बना के अगर मैं इसको भार बेचूँगा तो क्या मुझे बार से पैसा मिलेगा अब बार से जो मुझे एक foreign currency मिलेगी अच्छे यह बताऊ एक बार के लिए बार से जब foreign currency मुझे receive होगी क्या उस foreign currency का मैं मेरेको अपने देश में कोई फाइदा है बताऊ बताऊ आपने फाइदा होगा सर वो मारेगा आपको बगड़ के वो क्या बोलेगा भया मुझे यह डोलर डोलर नहीं मुझे तो मेरी क्या दो इंडिन करन्सी तो जब कभी भी अब जहां से समझे ना जब कभी भी कोई भी व्यापारी बहाँ सामान बेच करके जब उसको वहां से फॉरंगर्ण सी रिषी हो बढ़न लो को अगर इसे नृत जो प्रोड़ करते हैं कि ऑक साथ कर दो संसं से क्या होगा है निए को समान बेच होगे तो यतर से इंडिया की फॉरन इंकम पो dt ओगी और हमारे जा एग हो जाएंगे थो एक option पमेरे दीया और क्या option ढए आपको कि आपके से हूं एक्सपोर्ट को बढ़़ा सकते हो दूसरा option आप आप की का अब आया कोई समान इंडिया में लाओगे तो क्या अब आपको payment करनी पड़ेगी येस और क्या पेमेंट करने से आर्पिया के फोर्ण करनसी और कम होंगे भढ़ेंगे ते कम होगे आर्पिय चाहेगे रहे जाकि नई किल आप्सेटि इसे लिए गोवर्मेंट रिस्ट्रिक्शन लगाती है इंपोर्टो Ich官 को और कि इनृट्वरमेंट ऊस्पॉर्मेंट पिला थी अरे एक्सपोर्टर साभ आए इए तो बोले तो देश्क फोरन नसी कमा के दीते हैं और जैसे अगर वो कोई इंपोर्टर जाएगा और बोलेगा मैं इंपोर्टर हुजी मैं बहां से को समान मंगा रहा हूँ मुझे फोरन कंसी चाहिए तो आरवे गुद्दी में थपड़ वारत है और बेकार बंदा आगे है अटावने इसको कुर्सी भी निए निचे विड़ और एक्सपोर्ट को प्रोमोर्ट करने के लिए बहुस सारी स्कीम प्रोवेड करते हैं और इंपोर्ट को रोकने के लिए गुवर्मेंट बैरियर्स लगाती है जिनको हम लोग टैरिस और नों टैरिस बैरियर्स बोलते हैं समझे मैं बोलो जी सर आईए अब इंपोर्ट पर क्या करते हैं, restriction, एक option यह कि आप import मत करो, अगर देखो, पैसे का ना जाना भी तो पैसे का ना हुआ, अगर आप import करते तो पैसा जाता और import नहीं करोगे, इंपोर्ट पर barrier लगा दोगे, तो क्या, जो पैसा जा रहे हैं, जो फोर्ण से जा रही है, क्या हो बच जाएगी, नहीं बच जाएगी, बच जाएगी, तो एक तरीका यह भी है, तो import पर restriction, इंपोर्ट पर restriction से क्या होगा, हमारे लोग import नहीं करेंगे, तो import की payment, जो फोर्ण करसी में जाती, वो हमारे पास में बच जाएगी बच जाएगी ना और import को रोखने के लिए हमारी government जोगो क्या करती है barrier लगाती है barrier generally कितने तरह क्यों होते है दो तरी के एक है tariff barrier tax के तोर पर barrier जिसको BCD बोलते basic custom duty यह सब ठीक है और एक होते है non-tariff barrier इसको मगली क्लास के अंदर आपको इतना के दो गया होगा यह सुनों तो फॉर्म कंसी को इंक्रीज करने के दो आपको तरीके बता दिया एक तो है आप इंपोर्ट को जो क्या कर दो कम कर दो एक तरीका और भी होता है जो जयर् Wars चलता नहीं है यह फाट करते हैं यह करते है यह कंदे के पास में कशनु हैं और जायके बुरह बदेंगे विध speaking of भाट को है प्रवाने हैं समझे तो एक तरीका यह भी होता है वो कहां इंट्रेशल फिनेंशल इंसीटुशन जो भी है ना लाइक आपका वर्ल्ड बैंक गया लाइक आपका आइमेफ हो गया इन से क्या लिए लोन अगर आप इन से लोन लेंगे तो वहां से फोर्ण कंसी का इंफ्लो और एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए गोवर्मेंट बहुत सारी आपको स्कीम प्रोवेड करेगी ठीके ना बहुत सारे आपको कमिशन देगी सब कुछ करेगी गोवर्मेंट को उसकी पिछे का जो है वो क्या मोटीव है जितना तुम एक्सपोर्ट जादा करोगे उतना कि पहार से foreign currency की income आपके पास में आएगी तो government का जो Mohammad चाहिए लिए जदो क्या होजाएंगे वह सुर्म जाएगा है एस हुरिन को के जो सोरी बेरियर से उनको जनली दो पार्ट में समप किया गया है एक है आपके टैरिफ और यहां तरिको के आगी है जी सर तो यह जो टैरिफ बेसिक लिए आता है अब थोड़ा सा पढ़ते है custom duty के बारे में अच्छा इतना clear है गया आपकी इस तरीके से foreign currency reserve को increase कर सकते हो तो तीन option है पहला तो आपको मैंने बता दिया exports को भड़ा करके ठेके export किसी भी चीज़ का चया वो goods का हो चया वो services का हो दोसरा के import पर restriction लगा करके अच्छा आप FDA को कुछ बच्छे बढ़ें सर FDIBA हाँ FDIBA यह तो आभी उपर उपर से आपको में बता रहा हो आप depth के अंदर सब लेक्चर में आगे वाद लेक्चर में कवर करेंगे बुक के अंदर लिखा हो और सम्वम देखेंगे अभी बस यह द्यान लखेगा कि exports को बढ़ा करके आप 400 की रिजर्व बढ़ा सकते हो यह तक हो के येस अब आगे अब एक important बात समझो जब कभी भी custom duty की बात आएगी यह जब कभी भी import duty की बात आएगी तो import duty की बात आएगी तो import duty की जब हम बात करेंगे तो यहां पे हम तीन values के बारे में सुनते हैं अचा एक बात आओ, sale tax किसके उपर लगेगा, sale value पर, मालो कोई good 100 रवेगी हम बेच रहे हैं और tax है 10%, तो आप कैसे उसको compute करोगे, तो 100 रवेगी item है, उसको 10% tax तो कितना हो गया, so into में, बोलो, so into में, जहां देना एक बार, अगर मैं आपको बोलू, sale tax निकालो, आप sale tax कैसे निकलेगा, is equal to, sale value, into में, tax credit, yes or no? अगर मैं बोलू, income tax निकलो, आप कैसे निकलते हो, sir, income into में, tax credit, वो income tax निकलते है, yes or no? अगर मैं बोलू, sale tax निकलो, तो आप कैसे निकलोगे, sale value into में, tax credit, जह, अगर मैं आपको बोलू, GST निकलो, तो आप कैसे करोगे, value into में, GST का rate, कोई चीज 100 रुपे की है, उस पे 18% GST है, तो GST कितना हो गया, यह हो गया, so into में 18% बोलतो, 18 रुपे, yes or no, हाँ या ना, ब computer होगा, yes, उसी तरीके से, अगर मैं आपको बोलू, कि आप जो है, वो, import duty बताओ, कितनी लगेगी, तो import duty निकालने के लिए आपको दो चीज़े चाहिए, एक तो चाहिए value, और एक चाहिए import duty का rate, yes or no, yes sir, तो import duty का rate आपको कहां से भी लेगा, इसके लिए तो हमने एक अल आती है, तो तीम तरह की value जो है, हमारे सामने निकल गया आती है, एक होते X work value, एक होते FOB value, और एक होते CIF value, ये तीनों value आपने जो है, वो plus on के अंदर पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी है तो मेरी वाइस करवाता हूँ, आओ एक बार के लिए, ध्यान दो, देखो जी, ये है इंडिया, मेरा प्यारा भारत, अब मान लिजिए, आप जो है, वो भार से, USA से, जान दे न, USA, कोई भी सावाल आप इंपोर्ट करने की सोच रहे हो, मान लो, क्या मंगा हो गया तुम, ये, एक example है, मान लो, ये एक iPhone है, और इसको जो है, आप मंगाने की सोच रहे हो, ठेक ह और ये यूएस से पाज़ा जो iPhone है, ये है, मान लो, एक example, मान लो, 500 रुपेगा, एक example लेकी जाल दा हो, तो ये 500 रुपेगा phone है, जो आप जहाओ, ये यूएस से मंगाना चाहते हो, ठेक है, अब ये 500 रुपेगा phone, जो यूएस में है, बलब आपने यूएस का एक परसन कितने का है, एपल वाला बुला, साथ iPhone है, 500 रुपेगा, कितने का, 500 होगा, आप बुले ठीक है, ये जो 500 रुपेगा, एपल वाला देने के लिए तो ये या रहे है, तो क्या इसके अंदर, जंदना, क्या इसके अंदर, एपल वाले इने अपना profit margin मुर्जन सब कुछ अब आप बुले कि एपल वाला मुझे सामान इंडिया में भीजो, तो एपल वाला आप क्या करेगा, इस सामान को लेके जाएगा, कहां पर, क्या एपल वाला ये बुलेगा, सर आप अपनी छट्पाय जब मैं मेरी छट्पाय आ रहा हूं, और सर मैं phone fact के मारो, आप cash कर ले लूड करवान अपड़ेगा, तो जाके सामान आएगा, येस, अब जानते सुनना, ये जब 500 रुपे का जो iPhone था, अब ये एपल वाला जो है, इसको लेके गया अपने US के port पे, वहां पे जाके उसने clearance करवाया, जो भी खर्चा खुर्चा लगा, और खर्चा खुर्चा वेल्यू, 200 रुपे खर्चा जोड़ दिया, अब ये 700 रुपे जो वेल्यू निकल के ना, इसको बोलते है, FOP, Free Own Board Value, ये वो वेल्यू है, जिसमें USA से हमने custom clearance करवा ली है, तो अभी दो वेल्यू आपको बताईए, एक है एक्सवर्क वेल्यू, अगर मैं सामान ये iPhone, US जा क करके Apple वाले से लो, तो मुझे कितने का पढ़ रहा है, 500 रुपे गा, कितने का पढ़ रहा है, 500 रुपे गा, बना 500 रुपे में वो बंदा मुझे जो है, वो क्या, ये प्रोवाइड करवा देगा, ठीके, अब question ये आता है, अगर मैं सको बोलूँगा, नहीं मैं तो नहीं भेज दे, तो अब वो क्या करेगा, इसको लेगे जाएगा पहले US port पे, yes, port पे ले जाकि इसको वहाँ से जो है, authority से clear करवाएगा, yes, clearance का मालों खर्चा-कूर्चा लग गया, 200 रुपे, अब ये जो फोन है, अब वो कितने का पढ़ गया, 700 रुपे, ये 700 रुपे जो value, इ इतने मालों 100 रुपे भाड़ा लग गया, और क्योंकि भाई ये महेंगी चीज़ है, तो हम इसका जो है, आप समुंदर में के जरी है, जब ये आएगा, समुंदर ने उच-उची लहरे है, और लहरों में अगर ने डूब गया, तो हम इसका क्या करवा लेंगे, बीमा करव भी तो आया आया, और प्लस में इंशोरेंस, प्लस में फ्रेट, ये भी आ गया है, तो इसकी वेल्यू होगी कितने, 700 प्लस में 200 इस उगल टू 900, ये 900 जो है, इसका कॉल दें CIF वेल्यू, CIF वेल्यू को में ले हो गया, कोस्ट इंशोरेंस फ्रेट, नाम पे जा ना, नाम क CIF बोले तो, कोस्ट इंशोरेंस फ्रेट, ओके, जी, तीन वेल्यू आपको मैंने बता दी, पहली कौन सी, एक्स वर्क वेल्यू, एक्स वर्क वेल्यू में, जब आप सारे कस्टम क्लिरेंस चार्जिस को जोड देते हो, तो वो बनेगी क्या, FOB वेल्यू, और FOB वेल्यू क यह सर, अब मेरे एक छोटा सा आपसे जो हो वो कोशन है, जो हो एक टेक्स जो हो आपसे चार्ज करेगी, जिसको कस्टम डूटी बोलते है, कोशन ही है, वो किस वेल्यू के ओपर होना चाहिए, क्या वो टेक्स गोवर्यू आपसे 500 रुपे पर लेगी, या गोवर्यू वो इस 700 पर लेगी, या गोवर्यू आपसे वो टेक्स है, 900 पर लेगी, मेरा कुशन आपसे यह, बस मुझे यह बता दो, बताओ भी, कमेंड करके जरूर बताना आपने क्या सोचा, ठीक है, अंसर तो भी मैं बताओंगा, तो यूँ ना हो कि आप अंसर देके फिर कमेंड करो, अभी, अभी के अभी, बिना देके, बस मुझे यह बता दो, कि 500 पर लगेगा, 700 पर लगेगा, 900 पर लगेगा, बस, जो भी आपके माइड में आ रहे है, इस कॉंसर्ट को समझके, आप मुझे यह बताओ, बस, कमेंड करके जबाए, ठीक है, अचा है, अब यह बताओ एक ब इंपोर्ट कब मानेगी, जब समान यूएस से चलेगा तब, यह जब हमारे आप पोच जाएगा, तब, हम इंपोर्ट कब बोलेंगे, सर हम तो इंपोर्ट तब बोलेंगे, जब वो समान हमारे आप पोच जाएगा, रस्ते में डूब गया, रस्ते में घराब हो गया, तो ह सामान तो हुआ है तुम समान नहीं है यह संमान ही रहे है कि संब्रुण Admiralty नियुक्ता है उस्टंno पे उसले कि आगए उस टाइम पे उसकी वेल्यvoor कितने मुझे बता दो यह तेम्पे उसकी value बन दी है 900 रुपे और ये 900 रुपे क्या ये CIF value है या नहीं है तो हमारी जो import duty है वो किस पर लगती है CIF value समझी मैं रहा बोलो जल्दी बोलो sale text किस पर लगेगा sale value पर है GST किस पर लगेगा जो GST का value supply के उपर उसी तरीके से custom duty किस के पर लगेगी import value पर अब question यह import value जो है वो क्या होगी 3 में से कौन से होगी import value में X work value को लेगा होगी import value में CIF को लेगे चलू यह import value में FOB को लेगे चलू तो sir import duty जब पर आप जो है government जब आपसे charge करेगी तो वो चार्ट करेगे आपसे CIF value पर समझ में आगया क्या yes or no yes तो आपको government आपसे जो टेक्स लेगी और वो टेक्स किस value पर लेगी इस value पर यहाँ पर लिखा है मैंने import duty किस value पर लगेगी तो option थे X work value पर FOB पर CIF पर तो answer क्या है CIF value पर ओके जी सर आच्छा यह तो सर आप अभी import import की बात कर रहे हो तो क्या सर export पर कोई duty नहीं है क्या क्या export के ओपर government कोई भी tax charge नहीं करती बिल्कुल नहीं करती है government एक बहुत हो tax लगने से goods के rate महेंगे होंगे और government अगर import पर tax बढ़ाती है government हमेशे import के ओपर tax बढ़ाएगी क्यूं? क्यों government चाते है कि वो महेंगी हो जाए और जितनी वो महेंगी होगी तो हमारे लोग नहीं मंगाएगे और government यही तो चाते है कि import ना हो और import को रोकने के लिए government क्या करती है tax rate बढ़ा देती है समझे मैं या और export को बढ़ाने के लिए अब question यह है क्या government export के ओपर tax लगाएगी या tax नहीं लगाएगी आपस मुझी यह पता हो sir अगर government यह चाते है कि export बढ़े तो export के ओपर tax नहीं लगाना चाहिए yes or no yes sir तो मेरा question यह है कि government export पर tax लगाएगी या नहीं लगाएगी sir अगर export पर tax लगया तो goods के rate क्या हो जाएगी महेंगे और महेंगी चीज भार ज़्यादा बिकेगी या सस्ती चीज ज़्यादा बिकेगी तो ज़्यादा बिकेगी yes इसलिए government जो है export के ओपर duty नहीं लगाती है समझे मैं जी अब आओ पढ़ते हैं थोड़ा सा export duty किस value पर लगेगी generally export पर duty यह tax नहीं है generally कुछ goods पर है लेकि generally जो भी goods आप भार क्या गरे export करे उसके ओपर government आपसे कोई भी tax जो चार्ज नहीं करती है ऐसा क्यूँ? ऐसा क्यूँ? reason reason यह है tax लगने से goods का जो price है जान देना tax लगने से goods का price क्या हो जाएगा? महंगा होगा tax लगने से goods का price क्या होगा? महंगा होगा and price increase होने पर वो भार जादा sale नहीं होगा इसलिए हमारे export जादा से जादा हो तो government जो है export पर tax नहीं लगाते जिससे क्या हो? price कम हो और जो goods है वो जादा big है so that export revenue in nature of so that टाकि export का जो revenue है न in nature of foreign currency वो क्या हो? increase हो जो export का revenue हो foreign currency के तोरवे वो हमारा क्या हो? बढ़े इसलिए government export के उपर जो हो tax है नहीं लगाती है जी sir but question यह तो क्या sir export होने वाली सारी जो goods हैं export होने वाली सारी के सारी जो goods हैं क्या उन पर tax नहीं लगता? बनाब किसी भी exported goods पर tax नहीं लगता? तो इसलिए government exported goods के उपर कई बार जो हो क्या करते है tax लगा देती है अब हम आगे पढ़ेंगे इसने बारे में और भी तो ऐसल यह कि export होने वाली सारी goods के उपर tax नहीं है tax है कुछ goods ऐसी है जिसकी इंडिया में scarcity है तो government उनके उपर भी एक्सपोर्ट के रवेंडियों बढ़ाना ताकि जितना एक्सपोर्ट भड़ेगा उतना बार से फ्लॉर्ट नमसी आएगी और हमारे फ्लॉर्ट नमसी रिजर्ब क्या होंगी बढ़ेगे समझे बाया? बोलो जी से तब ही आपने अक्सर सुना होगा गवर्मेंट ने इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दिया गवर्मेंट जो है वो इंपोर्ट के ओपर टैरिफ एक्स्टा कर रही है बेसिक कस्ट ड्यूटी बढ़ा रही है ठेके सीवीडी बढ़ा रही है यह क्यों कर रही है गवर्मेंट क्योंकि government चाहती है जितना tax ज्यादा लगाएंगे उतना भार से आने वाला goods महंगा होगा और अगर वो महंगा होगा तो हमारे देश के लोग नहीं मंगाएंगे इसलिए हम चाहते हैं कि import को रोग दे ठेक है और export के उपर government जो है वो क्या कर रही है duty free कर रही है कि वही यह है government का सारा का सारा तरीका ठेक है ना अब government जो इंपोर्ट को रोकने के लिए कुछ barrier लगाती है उनको बोलते tariff और non-tariff यह barrier हम जो है वो next class में करेंगे तो अगली class के अंदर हम जो कवर करने वाले किसको tariff और non-tariff nature के barrier जो exam के अंदर यहां से question अफसर पूछा जाता है दो लेक्चर हमारे complete होगे दोनों elementary lecture थी उमीद करता हूँ कि आपको समझ माया होगा आज की lecture में हमने जो पढ़ा आओ एक बर लिए जल्दी से revise कर ले आजो सबसे पहरें आपको मैंने बताया कि इंपोर्ट के अंदर दो चीजी है एक है इंपोर्ट और एक है जरनली एक्स गोर्वंने निया होगे तो देश में ही वो सामान बनेगा और हमारे देश की जो domestic इंडस्ट्री है क्या वह प्रोमाट्ट होगी ये क्लिए हमारी देश की डूमैस्टिक इंडस्ट्री को क्या प्रोमेड करने के लिए प liksom डॉन तो अर्प 1917 कई वहां से आप ने बता दिये आपको रोखनए की इंपोर्टे दोष यह को रोकने गुर्मेंन जो हो popping lights the music जो है कि ऑनी दोध्र चाहरा कि एक था हुआने पड़ा हमने बता है कि import duty जो वो लगती है किसके ओपर import के ओपर आप question यह है कि import duty लगाने के लिए आपको दो चीस ही है एक तो यह duty का rate वो आपको custom टैरिफेक्ट में मिल जाएगा और एक आपको चीए value value जो ली तीन तरीके की होती है जब भी import की बात करेंगे तो वहां पर तीन तरह sender frame ठीक है फिर हमने पढ़ा export duty किस लिए लिए लगती है तो जानली एक्सपोर्ड के ओपर जो भी goods होती है न एक्सपोर्ड होने वाली जो पर जो है वो टेक्स नहीं लगाते क्यों रिजनता दिया क्योंकि अगर टेक्स लगाएंगे तो बहंगी होगी तो भार जादा नह है और पता है क्या गोर्वन बोलती है एक्सपोर्ड the goods not the taxes क्या goods का एक्सपोर्ड करो टेक्स को बाहर मत वेजो इसलिए export होने हमले जितनी बी घोर उन और सब पर tax को हटा दो समझो मैं बहुत यह ता आज का हमारा lecture आज की लेक्चर के अंदर हम लोगों कुछ एलिमेंटरी बात और पड़े, आप शायद एक image आपके माइंड में create हो रही होगी, अब next video के अदर जब हम tariff और नोंगारी barrier पढ़ेंगे, तो आपको सब कुछ एकदम clear हो जाएगा कि यार ऐसा क्यों हो रहा है, और जिसने भी institution बने हुए, अभी आपको मैं link करते जाऊँगा, ठेक है न, कि WTQ बनाया, World Bank क्यों बनाया, IMF क्यों बनाया, अभी ये link उतरेंगे न, फिर आपको चीज़े एकदम crystal clear हो जाएगी, पूरी पूरी economy आपके minding अंदर बैढ़ जाएगी, फिर आपको समझ भाएगे, अरे ये चीज़े थी या, कितना simple है बताओ, और जब आप कल को आप पढ़ाने जाओगे बच्चों को, तो जब आप इस linkage के साथ जब बच्चों को पढ़ाओगे, यार बच्चा बोलेगा भाई, इसके जथा teacher मैंने आश्तर नहीं देगा, तो तुमको वही एक bench मा create करना है, कि जब तुम क्राफ में चलेगे न, बच्चा पिंटरों को कि बस तुमारी बाफ सुने, बच्चा मंतर मुंत हो जाए, बच्चे को 104 डिगरी मुखार भी हो रहा है तो भी बच्चा बोले भाई, मैं क्लास लगाने आऊँगा, समझ रहे हो न, ऐसा बनना है दुमको, ओके, यह सा, चलो, यह था आजका लेक्च्चर को जोज़ी से कर ली सी, बाकी अटो भी करते हैं, अपने नेक्स वीडियो में, लेक्चर कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा, अच्छा अच्छा कमेंट करना, कोई कमी लेगी है, वो भी बताइएगा, बाकी, जून 1224 के ओन बैस स्टार्ट कर दिया है, नीचे नंबर है, इस पर के लिए इतना कीजिए, बाकी मिलते कल नए वीडियो के साथ तब तक के लिए, थेंक्यो रिमार,